हेलो नमस्कार, मैं हूँ यश और स्वागत करता हूँ आप सभी का study village Kanpur में। अभी हाल में ही रशिया ने सीरिया पे अटैक किया, एयर स्ट्राइक की। आखिर क्यों किया, क्या कारण था, जानेंगे। और जो सीरिया है ये विश्व का एक तरीके के अखाड़ा क्यों बन गया है? अमेरिका है तो भी अटैक करता है, रूस रसिया है तो भी अटैक करता है, साथ में इराक भी अटैक करता है, इजराइल भी अटैक करता है। आखिर ये कंट्री जो है सब सीरिया पे ही अटैक क्यों करते हैं? क्या इस अटैक से सीरिया के लोग की डेथ होती है? जी हाँ, तो जानेंगे इन सारे सवालों के जवाब और बने रहिए मेरे साथ और करते हैं वीडियो की शुरुआत। तो ये हमारा प्यारा भारत इंडिया है और प्यारा भारत इंडिया। अब हम चलते हैं कहाँ पर, सीरिया पे पहुँचते हैं। सीरिया जैसा आप देख पा रहे होंगे कि ये सीरिया है, ये छोटा सा रेड कलर का जो दिया हुआ है ये सीरिया है। यहाँ पर बहुत सारे छोटे-छोटे से और भी देश हैं जो कि यहाँ पर नेम नहीं दिए गए हैं। यहाँ पर इसको देखिए इधर दिया गया है, ये सीरिया के बगल में यहाँ पर इराक पड़ता है, इसके नीचे जो है ये जॉर्डन पड़ता है और ये इजराइल पड़ता है और साथ में ये लेबनान भी है। तो ये सारी कंट्री इसके आसपास के पड़ोसी सारी कंट्री हैं। अब यहाँ पर ये हैं हमारे प्रेसिडेंट सीरिया के, जिनका नाम है क्या, बशर अल असद। क्या नाम है इनका, बशर अल असद। तो ये प्रेसिडेंट हैं। ये 2011 में प्रेसिडेंट बने थे। कब बने थे? 2011 में। 2011 में ये प्रेसिडेंट बने थे। पहले, इससे पहले इनके फादर थे। अब क्या है कि 2011 से ही लगभग में यहाँ से स्टार्ट हो जाता है यहाँ पर सीरिया में क्या हिंसा, दंगा और ये सारी चीज़ें। तो इसका अगर पीछे का history देखा जाए सीरिया का तो बहुत ही अलग टाइप का है, लेकिन हम ज़्यादा पीछे ना जा कर के हम 2011 से लेते हैं। तो जब 2011 में ये प्रेसिडेंट बनते हैं तो यहाँ पर होता ये है कि इनका कुछ विरोध किया जाता है। वहीं के नागरिक, सीरिया के ही नागरिक इनका विरोध करते हैं जब ये प्रेसिडेंट बनते हैं। अब ये विरोध होता है वो तो पहले विरोध जो होता है वो साधारण तरीके से होता है, कोई हिंसक नहीं होता है, लेकिन विरोध इतना लंबा तक चल जाता है और काफ़ी दिनों तक चलता है और उसका विरोध कंटिन्यू इनका होता रहता है, तो ये फिर एक्शन लेते हैं और वो विरोधियों को दबाने के लिए अपना इसमें से फोर्सली उनको दबाते हैं, तो जिससे ये विद्रोह और खड़ा हो जाता है। और विद्रोह खड़ा होने का एक कारण और था रिलीजन, क्योंकि रिलीजन क्या है कि आज देखा जाए तो दुनिया का जो सबसे घातक एक कह सकते हैं कि आग का अंगारा जो है वो है एक रिलीजन।
तो यहाँ पर ये है कि अगर सीरिया की बात करते हैं तो सीरिया में लगभग में एट्टी सेवेंटी परसेंट जो है यहाँ पर सुन्नी मुसलमान है और इस्लामिक, और इसके बाद में जो ट्वेंटी परसेंट है वो क्या है, शिया है। और इसके बाद में जो टेन परसेंट बचता है तो उसमें कुर्दिश और ये सारे आ जाते हैं, कुर्दिश है और कुछ इस्लामिक अलग हैं, तो ये सारे आ जाते हैं उसमें से दस परसेंट में। तो अब यहाँ पर जो ये बशर अल अहमद जो है, बशर अल असद हैं, ये क्या है, ये शिया हैं। ये क्या है, शिया है। अब ये समझिए कि सेवेंटी परसेंट जो मेजॉरिटी है वो सुन्नी की है और ट्वेंटी परसेंट है वो शिया की है। अब यहाँ पर जो प्रेसिडेंट बना बैठा हुआ है वो शिया का बना बैठा हुआ है, तो इसका यहाँ पर क्या होता है, दो फैक्टर में बढ़ जाता है। तो ये 2011 में तो ये सिलसिला स्टार्ट होता है, लेकिन ये इतना बढ़ जाता है, इतना बढ़ जाता है कि इसमें थर्ड कंट्री को यहाँ पर क्या करना पड़ता है, हस्तक्षेप करना पड़ता है। तो 2015 में एंट्री करता है रूस। कब करता है ये, 2015 में। अच्छा, 2015 में एंट्री करता है रूस, और रूस जो है वो इनकी पार्टी का फेवर है, जो इस समय प्रेसिडेंट हैं बशर अल असद, ये प्रेसिडेंट है। तो इनकी पार्टी का जो फेवर करते हैं वो करते हैं रूस, रूस की सेना और रसिया। अब यहाँ पर देखा ये जा रहा है कि यहाँ पर मेन कारण ये है। तो अब धीरे धीरे यहाँ पर होता है। अब देखिए रसिया, यहाँ पर रूस की जब एंट्री होती है 2015 में, अब एक सवाल यहाँ पर ये आता है, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि ये आज़ाद जो था, फ्रीडम हुआ था 1945 में हो गया था, ये किससे आज़ाद हुआ था? तो यहाँ पर ये सब किससे आज़ाद हुआ था, यहाँ पर ये आज़ाद हुआ था, ये सवाल पूछा जाता है कि इससे पहले यहाँ पर कौन रूल कर रहा था 1945 के पहले। तो यहाँ पर 1945 के पहले रूल कर रहा था फ्रांस। कौन कर रहा था? फ्रांस कर रहा था। तो अब आते हैं यहाँ पर कि आखिर इसमें एयर स्ट्राइक क्यों की गई। तो यहाँ पर रसिया का मानना ये है, अब देखिए पहले यहाँ पर ये भी समझ लेते हैं कि ये जो सीरिया है, ये सीरिया एक देश है, लेकिन यहाँ पर छोटे-छोटे जगह पर छोटे-छोटे जो कस्बे हैं कह सकते हैं, कुछ रीजन, कुछ यहाँ से जो प्रोविजंस हैं, ये सब में अलग-अलग वहाँ के स्थानीय लोगों का ही अधिकार है। मतलब देश एक है लेकिन वहाँ पर ऐसा चलता है। अब जैसे कि इसको डिवाइड किया गया है, जैसे यहाँ पर देखा गया है कि यहाँ पर, यहाँ पर जो है तुर्किश फोर्स एंड अलायंस जो है उसी का यहाँ पर राइट है, यहीं पर उसका ही अधिकार चलता है, यहाँ पर जो वो कहेगा वही होगा। इस एरिया में देखा गया है तो इस एरिया में देखिए यहाँ पर क्या है, प्रो गवर्नमेंट फोर्सेस क्या ये है, और ये यहाँ पर यहाँ की ये कैपिटल है दमिश्क, ये क्या है दमिश्क यहाँ की कैपिटल है।
और यहाँ पर देखा जा रहा है कि कुर्दिश, जो कि ये एरिया जो है यहाँ पर कुर्दिश है, तो ये जो एरिया है, ये एरिया है, ये लगभग एरिया है हमारे जो यहाँ पर प्रेजेंट में जो यहाँ के प्रेसिडेंट हैं उनके अंडर में है, कवर करें। अब ये देखिए एरिया है, ये क्या है, यूएसए सपोर्टेड रिबल्स है। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर वो यूएसए की जो आर्मी है उससे सपोर्टेड जितने लोग हैं तो वो वहाँ पर यहाँ पर रहते हैं। ये जो ब्लैक स्पॉट जो देख रहे हैं तो ये ब्लैक स्पॉट जो है तो यहाँ पर क्या है, ये इस्लामिक स्टेट है। तो देखिए कि यहाँ पर इस्लामिक स्टेट है तो यहाँ पर सिर्फ इन्हीं का अधिकार है और यही अपना शासन प्रशासन सब चलता है, ये किसी ला कानून को नहीं मानते। तो इस तरीके से देखिए कितना ये टुकड़ों में बटा हुआ है, एक देश लेकिन टुकड़ों में बटा हुआ यहाँ पर किस तरीके से देखा जा रहा है यहाँ पर। तो इस तरीके से ये बटा हुआ, तो इसलिए यहाँ पर क्या होते हैं, दंगे होते रहते हैं। अब जो सीरिया है तो सीरिया तो एक किनारे हो गया, लेकिन अब यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर एस आई जो I S I भी आ गई यहाँ पर, और साथ में यहाँ पर और बहुत सारे टेररिस्ट भी आ गए, टेररिस्ट भी बन गए। अब टेररिस्ट क्या हो गए कि यहाँ पर देखा ये जा रहा है कि अब इनको ख़त्म यहाँ पर हुआ ये कि अभी जो हाल में ऑस्ट्रेलिया इसने एयर स्ट्राइक किया रसिया ने, उसका कारण ये बताया जा रहा है आ, कि वहाँ पर जो सिचुएशन थी अभी वो मई में ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स या ट्वेंटी के बाद में, ट्वेंटी मई के बाद में यहाँ पर इलेक्शन होना है। तो इलेक्शन होने के लिए तो यहाँ पर जो रशियन आर्मी है उनको पता ये चला कि ये पहले से यहाँ पर एक बनाया जा रहा है प्लान, ये इनको क्या करने के लिए इलेक्शन को बाधा करने, बाधित करने के लिए यहाँ पर प्लान बनाया जाता है। तो इनको कुछ एजेंसियों द्वारा इनको पुख्ता जानकारी मिलती है और जा कर के वहाँ पर ये एयर स्ट्राइक कर देते हैं। तो एयर स्ट्राइक करने का ये कारण ये था क्योंकि ये जो पार्टी है, जो जिस पार्टी की ये प्रेसिडेंट है उसका सपोर्ट करती है रूसी सेना। अब यहाँ पर देखिए जो यहाँ पर ये यूएसए को सपोर्ट करते हैं तो इनको ट्रेनिंग, इनको वेपन्स कौन देता है, यूएसए देता है। और यूएसए किन के खिलाफ कहता है, जो रशियन सपोर्ट पार्टी है, मतलब यहाँ पर ये जो प्रेजेंट समय में यहाँ के जो प्रेसिडेंट है उनकी जो पार्टी है उनकी पार्टी को सपोर्ट करता है रशियन। तो अब ये इनको वेपन, ट्रेनिंग और सारी चीज़ें, फंडिंग ये सब देता है यूएसए। तो ये यहाँ पर क्या करते हैं, उपद्रव करते हैं, यहाँ पर ये इन पे अटैक करते हैं। यहाँ पर कोई भी ऐसा एरिया नहीं है जो कि सुरक्षित हो, सभी जगह। अब इजराइल भी है तो इजराइल का भी यहाँ पर ये है, यहाँ पर ये भी अटैक कर देता है क्योंकि इजराइल तो इस्लामिक के खिलाफ ही रहा, उसने बहुत सारे वार भी लड़े। एक सिक्स डे वार जो है वो बहुत ही फेमस है, जानते होंगे आपने। और इसके बाद एक अरब स्प्रिंग भी चला था, अरब स्प्रिंग भी बहुत ज़्यादा यहाँ पर जाना जाता है। तो ये सारी चीज़ें वार इनकी एक एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, ये कैसे शुरू हुए और कैसे ख़त्म हुए। तो यहाँ पर रसिया ने जो एयर स्ट्राइक की उसका एक कारण यही है कि एक ऐसी सिचुएशन बन गई थी कि आगे इनको लग रहा था कि ये यहाँ पर इलेक्शन नहीं हो पाएगा और इसको डिसेबल करेंगे, ये टेररिस्ट ग्रुप था तो इसलिए यहाँ पर अब अटैक किया। अब दूसरा ये बात यहाँ पर कि लेकिन यहाँ पर क्या है, एक the Syria observe observatory for human rights, तो इसकी रिपोर्ट ये कहती है कि रसिया ने जो यहाँ पर अटैक किया है वो इसके लिए नहीं किया है, उसने ये किया है कि यहाँ पर क्या हुआ कि कुछ दिन पहले इस्लामिक स्टेट में, ये इस्लामिक स्टेट है, यहाँ पर क्या हुआ था, दो रशियन सोल्जर्स को यहाँ पर मार दिया गया था। तो उन टेररिस्ट को ढूँढने के लिए, खोजने के लिए रशिया ने अटैक किया है। लेकिन रसिया जो वहाँ की रूसी सेना है वो उसका रीज़न ये बता रही है। लेकिन यहाँ पर अब ये द सीरियन ऑब्जर्वेटरी जो है ये यूके बेस्ड है, ये यूके बेस्ड है, ये ये है, ये संस्था का बनाई गई थी। यहाँ पर आपको जानकर हैरानी होगी कि लगभग में 2011 से स्टार्ट हुआ था और ये 2021 है। तो इस 2011 से लेकर 2021 तक ये 10 साल में लगभग तीन से साढ़े तीन लाख लोग रसी जो सीरियन थे वो मारे गए। तो तीन से साढ़े तीन लाख लोग बहुत होते हैं और अब उसमें से जो बचे हैं तो वो इधर उधर भागकर दूसरे कंट्रियों में चले गए हैं। तो यहाँ पर ये क्या करती है कि जो Syrian observatory for human rights, ये किस बेस्ड पे है, यूके बेस्ड पे है। ये आपको इसका हैंडओवर जो करता है वो यूके करता है। तो यहाँ पर क्या है, ये एक रिपोर्ट देती है, ये रिपोर्ट बनाती है कि ह्यूमन राइट्स के लिए कि यहाँ पर उनको ह्यूमन राइट्स में क्या है क्या नहीं है, कितना इनका, तो ये सारी चीज़ें देता है। अब यहाँ पर ये क्या है कि ये 2015 के बाद से ये भी आंकड़े देना बंद कर दिया। ये भी जो संस्था है ये भी थक गई, वो उसने कहा कि भाई बहुत हो गया, वो भी आंकड़े देना बंद कर दिया। अब इनका कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर जो था, और यहाँ पर रशियन जो है, रशियन जो सोल्जर्स हैं, जो वहाँ की आर्मी है एयरफोर्स, उसने ये कहा है कि हमने जहाँ पर अटैक किया है तो लगभग में 200 मिलिटेंट थे वहाँ पर, और साथ में लगभग में 24 व्हीकल्स थे और 500 के के जी यहाँ पर लगभग में इनको एक्सप्लोजिव मिला हुआ है। इस तरीके का यहाँ पर इनको मिला हुआ है। तो ये देख सकते हैं, ये यहाँ पर द हिंदू का ही आर्टिकल्स है। तो यहाँ पर ये है कि रशियन से its air strike in the Syria और किल्ड 200 militants. अब यहाँ पर देखिए क्या है कि जो रसिया है, तो रसिया रसिया की जो क्या ये देखिए रसिया का ये स्टेटमेंट है आ, कि control the country after the destroying the ten year completed. मतलब यहाँ पर क्या है कि रसिया दस साल से ये सपोर्ट कर रहा है इस यहाँ पर। तो मेन चीज़ यहाँ पर इलेक्शन का था, इस वजह से यहाँ पर उनको लगा कि यहाँ पर ये इलेक्शन में कुछ बाधा डालेंगे और ये एक ग्रुप इकट्ठा हो रहा था, इस वजह से वहाँ पर स्ट्राइक की। लेकिन यहाँ पर इस आ, इसका कहना ये है कि उसका रीज़न ये है कि यहाँ पर दो इस्लामिक स्टेट जो थे वहाँ पर दो रशियन को आ, जो सोल्जर्स थे उनको मार दिया गया था, इस वजह से रशिया ने एयर स्ट्राइक की है।
तो अब इसका क्या हो सकता है, तो अलग-अलग न्यूज़पेपर में अलग-अलग दिया हुआ है आर्टिकल्स में। तो ये थी कुछ रशियन की और रसिया ने जो एयर स्ट्राइक किया। अभी लेटेस्ट में ही छः घंटे सात घंटे पहले ही एक न्यूज आई है कि इजराइल ने क्या किया है, ये सीरिया पे अटैक कर दिया है। तो अभी तो अभी ये वीडियो जो बन रहा है ये तो लगभग में 21 तारीख का है कि किस तारीख, 20 या 21 तारीख को लगभग अटैक किया था रसिया ने। लेकिन अभी ये जो छः सात घंटे पहले की न्यूज़ है उसमें देखा गया है कि आ, जो इजराइल है तो इजराइल ने उस पर मिसाइल अटैक किया है। तो ये इसका यहाँ पर सीरिया का तो कुछ नहीं रह गया, अब यहाँ पर कंट्री आपस में आकर लड़ती हैं। क्यों? यहाँ पर सीरिया में जो है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर लगभग में सात से आठ दस ग्रुप बने हुए हैं। अब आठ दस ग्रुप हैं तो कुछ इस कंट्री को सपोर्ट करते हैं, कुछ इस कंट्री को सपोर्ट करते हैं, तो ये आपस में क्या होते हैं, लड़ते हैं। अब आपस में लड़ते हैं तो इसमें कंट्री जो है वो इन्वॉल्व हो जाती है। तो इसलिए ये इस समय लगभग एक दशक से ये सीरिया जो है ये युद्ध का अखाड़ा बना हुआ है। तो ये कुछ था कि आखिर रूस ने, रसिया ने सीरिया पे अटैक क्यों किया। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ, और जैसे भी कुछ अपडेट मिलता है तो आपको ज़रूर मिलेगा। हाँ, वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर ज़रूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए या ना करिए कोई बात नहीं, लेकिन हाँ वीडियो ज़रूर शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके, ऐसा उनको बेनिफिट मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।